हाई दोस्तो वेलकम टू आवर यूट्यूब चैनल बीबीसी फ्यूचर टिक्नोलजी दोस्तो मोवीज में आपने कुछ ऐसी कार्ज देखी होंगी जिनको देखकर आप सोच में पढ़ गई होंगे कि क्या सच की जिन्दगी में कभी ऐसी कार्ज बन सकती हैं लेकिन आपने अगर कभी ऐसा सोचा था तो मैं आपको बताता चलू कि आपने बिलकुल सही सोचा था मुस्तक्बिल में ऐसी कार्स बनने जा रही हैं जो हमारे कार चलाने के तरीके को पूरी तरह से बदल कर रख देंगी इन कार्स का डिजाइन और फीचर्स के बारे में जानकर आपके होश उड़ने वाले हैं तो इसलिए इस वीडियो को पूरा जरूर देखना तो चलिए जल्दी से बढ़ते हैं अपने पहली कार की जानीब दोस्तों एमजी रोबो नमी ये कार दुनिया के उन शांदार कारों में से एक होगी जो के फुली आटोमेटिड और ड्राइवर के बगएर हैं इस गाड़ी को मर्सडीज कार कमपनी बना रही है जिसका डिजाइन बिलकुल हटकर होगा इस कार का डिजाइन इस तरज से बनाया जाएगा के ये कार हवा को चीरती हुई दोड़ पाएगी मर्सडीज कार कंपनी की तरफ से बनाई गई ये सबसे हैरान कुन और मौडरन कार होगी जो के कारों के शुकीन अफराद की पहली 24 हो सकती है नमबर दो पर है पगानी गैनाडोर LMP1 दोस्तो इस कार को एगार नामी एक शक्स ने डिजाइन किया है ये कार खास तोर पर रेसिंग के लिए बनाई जाएगी और आने वाले कुछ सालों में ये कार दुनिया की तेज तरीन कार होगी ये कार रेसिंग की दुनिया को पूरी तरह से बदल कर रख देगी इस कार में मुझूद टेकनलोजी अब तक की जदीत तरीन टेकनलोजी होगी और इस कार में आपने बहुत से एडवांस्ट फीचर्स देखने को मिलेंगे सबसे बढ़कर इस कार में लगे विन्ट टरबाइन्स वील है जब गाड़ी तेज रफतारी से दोड़ती है तो ये वील्ज तेजी से घुमते हैं जिससे बिजली पैदा करके इसे कार में लगी बैटरीज में स्टोर किया जाता है इस गाड़ी में लगा स्ट्रेरिंग नहाज चांदार है और इस स्टेरिंग पर पूरी कार को कंट्रोल करने के लिए बटन्स लगे हुए हैं इस कार की टॉप स्पीड 768 किलोमेटर फी घंटा की होगी जो के इस कार को दुनिया की तेज तरीन कार बना देगी नमबर तीन पर है रोवी आई यूनेट 2025 दोस्तों आने वाले चंद ही सालों में ड्राइवर के बगार गाड़ियां सडकों पर अपना रंग जमाना शुरू कर देंगी इनहीं में से एक रोवी आई यूनेट नामी ये कार भी शामिल होगी इस पूरी कार में एक ऐसी टेकनोलोजी नस्ब की गई है जिससे आप एक एप से ही इस गाड़ी को कंट्रोल कर सकेंगे इस कार में लगी टेकनोलोजी की मदद से आप अपनी लोकेशन सेट करके इस कार को अपने पास बुलवा सकते हैं इस कार में सहूलत के लिए एक बड़ी सी होलोग्राम स्क्रीन लगी हुई है जिस पर आप अपने पसंद की मुवीज, कार्टून सीरीज और गाने सुन सकते हैं दोस्तों इस कार कमपनी ने एक और कार का मॉडल तयार किया है जो के इस कार से भी बढ़कर है इस कार में सबसे बढ़कर इस कार का डिजाइन है जो के बढ़ते हुई ट्रैफिक को मदे नजर रखकर बनाया गया है इस कार में लगी लाइट्स बाकी सबी कारों से अलग और शानदार होंगी इस कार से निकल कर अब आपको पैदल चलने की भी दुरूरत नहीं होगी क्योंकि ये कार एक अलेक्रोनिक स्केट बोर्डर भी आपको देगी इसके इलावा इसकी स्क्रीन पर आप मैप, वैदर और गाड़ी के बाकी फीचर्स के मुतलिक जान सकेंगी नमबर चार पर है आस्टन मार्टेन वलकराई दोस्तो आस्टन मार्टेन शांदार कार्स बनाने वाली कमपनी है इस कमपनी की कारों को देख कर लगता है जैसे इस कार कमपनी ने गाड़ियों को एडवांस्ट, फ्यूचिरिस्टिक और मौडरन बनाने का बीड़ा उठा रखा हो इस कमपनी की तरफ से बनाई जाने वाली ये गाड़ी भी डिजाइन, फीचर्स, इंजन और स्पीड के लिहासे नमबर वन होगी इस गाड़ी की कीमत साथ करोड रुपे के लगबग होगी इस गाड़ी में साथ गेर्ज लगे हैं जबके इस गाड़ी के दरवाजे नहाइद लगजीरियस और खुबसूरत हैं जो के उपर की तरफ खुलते हैं ये कार 400 किलोमेटर की स्पीड असानी से पकड़ पाएगी जो के रूटिड कारों के लिए कोई आम बात नहीं नमबर पांच पर है आड़ी लिमांस फ्यूचर वीजिन नहाइद छांदार डिजाइन, फ्यूचरिस्टिक और स्पीड के लिहास से आड़ी की ये कार जल्द ही हमें सडकों पर दोड़ती हुई मिलेगी ये कार देखने में फ्यूचर से आई हुई कोई कार लगती है आड़ी कार कंपनी पहले ही मार्कीट में एक बड़ा नाम रखती है मगर इस कार की लौचिंग के बाद ये इस कंपनी की पापुलरिटी में और भी इजाफा कर देगी इस कार का इंजन इस कदर पावरफुल बनाया गया है के इसको चला कर आप हवा से बाते कर सकते हैं तो दोस्तो ये थी मेरी आज की वीडियो इन में से कौन सी कार आपको सबसे अच्छी लगी और अगर आपके पास बहुत सारे पैसे हो तो आप इन में से कौन सी कार को खरीदना पसंद करेंगे नीचे कमेंट करके मुझे जरूर बताईएगा इस वीडियो को लाइक और हमारी चैनल BBC Future Technology को सबस्क्राइब करना मत भूलिएगा मैं मिलूँगा आप से अगले किसी ऐसी ही अच्छी वीडियो के साथ तब तक के लिए मुझे इजाज़त दें अलाह आफिज